साथियों नमस्कार, मैं rambabu patel telsir. आप देख रहे हैं कन्याकुमारी के वोटिंग के टिकट काउंटर का दृश्य। इसी स्थान से वोटिंग के लिए टिकट कटती है और ये जो टिकट है ये पचास रुपये प्रति व्यक्ति किराया इसका लगता है। तो यहाँ से आप टिकट कटाने के बाद इस गैलरी के माध्यम से अब हम आगे की ओर बढ़ रहे हैं और ये समुद्र के तट के पास हम जा रहे हैं। देखते हैं आगे क्या होता है, ये गैलरी कहाँ जाके ख़त्म होती है। गैलरी में आगे बढ़ते हुए चलते चले जा रहे हैं। चला जाता हूँ किसी की धुन में। तो ये देखिए हम यहाँ इस स्थान पर आ गए हैं और रुकने का आदेश हुआ है, क्योंकि एक निश्चित संख्या में ही यात्रियों को इस चैम्बर से बाहर जाने दिया जाता है, जिससे कि वोटिंग ओवरलोड ना हो। ये देखिए उस लाइन में कुछ लोग उस तरफ बैठे हुए हैं, हम इसी लाइन में बैठ गए। और अब चूंकि इशारा हो चुका है, हम उस हाल से बाहर आ गए हैं और ये वोटिंग के लिए हम आगे की ओर बढ़ते हुए और जहाँ पर वोट खड़ी होगी वहाँ से हम अपने बोट में बैठेंगे। और सामने तिरुवल्लम स्वामी संत तिरुवल्लम तमिलनाडु के महान संत, उनका स्टैचू दिखाई दे रहा है और विवेकानंद शिला स्मारक भी दिखाई दे रहा है, जिसको vivekanand Rock memorial भी कहते हैं। और इस वीडियो के बाद एक बहुत ही शानदार वीडियो आएगा जिसमें हम पूरा रॉक मेमोरियल के ऊपर घूमेंगे। अभी आप वहाँ तक का जो दृश्य है ये देखिए, सामने हमारा स्टीमर खड़ा हुआ है, बड़ा स्टीमर है, उसकी ओर जाते हुए अभी स्टीमर आ रहा है। जब तक हमको खड़ा रहने का इशारा किया गया है, हम यहीं पर खड़े होते हुए <clears throat> यात्री लाइन लगा रहे हैं सब। और ये अद्भुत दृश्य, सामने कन्याकुमारी का विहंगम दृश्य और स्टीमर हमारी तरफ बढ़ता हुआ आगे आता हुआ और ये स्टीमर देखिए कैसे लगेगा, इसको हम देखते हैं। देखिए टायर जो है लगा के रखे गए हैं जिससे उस स्थान पर वो टकराए ना, और स्टीमर में भी ख़राब टायर लगा के रखे हैं। और ये देखिए उसको घुमाया जा रहा है और ये अभी घूम के लगेगा। कुछ लोग वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं मेरी तरह, ये देखिए। और ये लाइन लगी हुई है और मैं अब कैमरा ये देखिए इस तरफ घुमाता हूँ। ये देखिए लाइन चली आ रही है पब्लिक की बहुत। तो ये सारे यात्री इसी बोट में बैठने वाले हैं और अद्भुत नज़ारा आपको देखने मिलने वाला है। और ये देखिए बोट अभी लगभग लगने के लिए तैयार। और ये देखिए घूमा स्टीमर, और ये ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, और ये ये लग गया है। स्टीमर जैसे ही लगा, उसमें बहुत से कर्मचारी मौजूद हैं जो कि सारी व्यवस्थाएं सुचारू रूप से करते हैं। जब समुद्र में हवा वगैरह चलते रहती है तो स्टीमर में कई लोगों को डर लगता है। ये सामने यात्री देखिए, और ये देखिए इसको रस्से से कस दिया गया है। और रस्से से कसने के बाद ये लाइफ जैकेट, पहली बार एक ऐसा दृश्य देखने को मिला जहां पर लाइफ जैकेट दी जाती है। क्योंकि हमारी मम्मी का एक वीडियो आया था, उसमें कहे गले में तो मेरे टायर लटकाए थे का, तो ये जो लाइफ, इसको लाइफ जैकेट कहते हैं, यही वो लाइफ जैकेट है, इसको आपको पहनने को दी जाएगी। तो ये देखिए, और अभी सारी लाइफ जैकेट लाई जा रही हैं और उसके बाद हम उसमें बैठेंगे। और हम उसमें बैठ चुके हैं और समुद्र का विहंगम दृश्य आप देखिए, लहरें उठती हुई। तो मैं पानी पी के लहरें उठाते हुए, और ये देखिए अब हमारी बोट vivekanand Rock memorial पर आ चुकी है और अब हम vivekanand Rock memorial पर आगे की ओर बढ़ते हैं। यहाँ से देखिए ये बोट यहाँ पर खड़ी होती है और अब हम vivekanand Rock memorial पर आगे की ओर बढ़ते हुए, जब बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है तो इस तरीके से रस्सियाँ बांध के उस भीड़ को नियंत्रित किया जाता है। तो अब ये हम आ चुके हैं रॉक मेमोरियल पर, विवेकानंद शिला पत्थर पर, जहाँ पर विवेकानंद जी ने ध्यान समाधि की थी 25, 26 और 27 दिसंबर को। और मैंने जैसा कहा कि इसके ऊपर का एक बहुत ही अद्भुत वीडियो, इसमें पूरा अम्मान माता के तपस्या स्थली वाला मंदिर, vivekanand रॉक स्मारक सारा यहाँ पे दिखाएंगे। यहाँ पे देखिए ये काउंटर है इस vivekanand Rock memorial, यहाँ से इसकी भी टिकट कटती है। ये टिकट यहाँ पर भी टिकट कटती है और वहाँ पे आप पचास रुपये और यहाँ पर कितनी टिकट, दस रुपये, बीस रुपये। ये ऊपर भी टिकट कटती है। कितने की कटती है? बीस रुपये की टिकट कटती है। तो जैसा कि अभी मुझे जानकारी मिली कि यहाँ पर बीस रुपये की टिकट कटती है, तो इस तरीके से एक व्यक्ति के सत्तर रुपये यहाँ पर लगते हैं। तो लोग यहाँ पर टिकट कटाते हुए और उसके बाद सामने एक यहाँ पर आप विश्राम कर सकते हैं। जैसे मान लो अब बोट आपकी नहीं आ पाई है तो यहाँ बैठ के आप उसकी रास्ता देखिए। ये देखिए बहुत से यात्री कुछ लौटते हुए, ये वेटिंग हॉल है, इस हॉल में आप इंतज़ार कर सकते हैं। और बहुत अच्छे अच्छे यहाँ पर कुछ कोटेशन वगैरह लिखे हुए हैं, लेकिन हम इसके अंदर नहीं गए हैं, सीधे चलते हैं आगे की ओर और आगे बढ़ते हैं। और आप देखते चलें अद्भुत दृश्य इसके। चूँकि आपके मन में कोई प्रश्न हो तो आप कमेंट्स के माध्यम से पूछ सकते हैं, कोई भी जानकारी आपको रॉक मेमोरियल से संबंधित। तो ये vivekanand Rock memorial, आप इसको देखें, अद्भुत नज़ारा इसका। और इसका सेकंड पार्ट भी आने वाला है, सेकंड पार्ट को आप देखेंगे, उसमें सब आपको ऊपर का दृश्य दिखाई देगा। ये देखिए, ये हिंद महासागर का अद्भुत सीन और ये सामने आपको दिखाई दे रहा है vivekanand Rock memorial. और ये ऊपर जो दिखाई दिया ये अम्मान माता की तपस्या स्थली। और इन सीढ़ियों के माध्यम से हम ऊपर की ओर जाएंगे और यहाँ पर आप अपनी चप्पल छोड़ दीजिए। हमने भी अपनी चप्पल यहाँ पर छोड़ दी है, आप भी अपनी चप्पल यहीं छोड़ देना, कोई नहीं छीता भाई। तो अब हम इस, चूँकि धूप बहुत तेज़ थी, इस गैलरी के माध्यम से आगे बढ़ते हैं और इन सीढ़ियों से ऊपर की ओर चढ़ेंगे। लेकिन थोड़ा सा यहाँ ये देखिए, ये ऊपर का पानी संग्रहित किया गया है, ये पीने के तौर पे काम में आता है, इसको इकट्ठा कर लिया गया है। और ये vivekanand Rock memorial का नीचे का सीन था। अगला बहुत ही अच्छा वीडियो आएगा, आप उसको भी शेयर करें।